कई लोगों को अपने जननांगों, योनि आदि में संक्रमण का अनुभव होता है। अपनी परेशानी को नज़रअंदाज न करें और तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। उपचार न किए जाने पर संक्रमण आपके शरीर के लिए घातक हो सकता है। मैं बताता हूँ क्या हुआ। Honduras की राजधानी Tegucigalpa में वहाँ एक महिला थी जिसकी पहचान उजागर नहीं की गई थी। एक रात महिला बहुत बेचैन थी। उसे अपने योनि में गंभीर असुविधा महसूस हो रही थी और बहुत पसीना आ रहा था। अगले दिन वह इस अस्पताल में डॉक्टर से मिली। डॉक्टर एक स्त्री रोग विशेषज्ञ थे और उनका नाम Dr. Marco Cálix था। महिला ने डॉक्टर को अपने लक्षणों के बारे में बताया। डॉक्टर ने नियमित जांच की शुरुआत की। उन्होंने योनि के द्वार को चौड़ करने के लिए महिला की योनि में speculum डाला। अंदर का नज़ारा देखकर वह हैरान रह गए। योनि के अंदर Cockroach था। वह हैरान रह गए। Cockroach मर चुका था और डॉक्टर ने उसे बाहर निकाला। डॉक्टर ने उस प्रक्रिया को स्पष्ट नहीं किया जिसमें उन्होंने Cockroach को हटाया।
अरे बस एक मिनट, मैं जानता हूँ कि मैं बीच में बोल रहा हूँ और आप चिढ़ रहे हैं, लेकिन रुकिए, क्या आपने अपने दोस्तों को बताया? उन्हें क्या बताना था? क्या आपने उन्हें स्टार स्पोर्ट्स तीन पर सांकेतिक भाषा इंटरप्रिटेशन के बारे में बताया? बता दिया? बहुत बढ़िया। ऐसा करते रहिए, भूलना मत और देखते रहिए।
Dr. Marco ने खुलासा किया कि उन्होंने अपने करियर में ऐसा कुछ भी नहीं देखा। योनि विशेषज्ञों ने कहा कि इतने सालों में उन्हें कभी भी योनि में Cockroach नहीं मिला। योनि परीक्षण के दौरान योनि में कंडोम और सेक्स टॉय का पाया जाना बहुत आम बात है। लेकिन उन्होंने कभी भी वजाइना के अंदर Cockroach नहीं देखा है। आपको कीड़ों से बहुत सावधान रहना चाहिए। आपके कान में कीड़े भी घुस सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि कीड़े छिपने और प्रजनन के लिए अंधेरे और नम स्थानों को पसंद करते हैं।
हालांकि वे बहुत सारी समस्याएं पैदा कर सकते हैं। यह संवेदनशील टिश्यूज को खरोंच सकता है, आंतरिक त्वचा को खा सकता है और गंभीर संक्रमण का कारण भी बन सकता है। इसलिए सुनिश्चित करें कि आप सावधानी बरत रहे हैं। यदि कोई कीट योनि में प्रवेश कर जाए तो इससे रक्तस्राव, सूजन और खुजली भी हो सकती है। Dr. Marco ने सलाह दी कि महिलाओं को इनमें से कोई भी लक्षण दिखने पर हमेशा अपने डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए।